और जो students M.P. से G.N.M. कर रहे हैं, उनको तो और भी संघर्स करना पड़ रहे हैं, क्योंकि M.P. के जो nursing department के हैं, या health department के जो लोग हैं, वो exam का date जो हैं, वो कोई भी किलियर नहीं कर रहे हैं, कभी जो हैं, वो 6 November से हो रहा हैं, कभी जो हैं, वो 4 December से हो रहा हैं, कुछ इस तर और इतना ही नहीं हम आपको और बताते हैं कि कुछ इडिटर करने वाले वह अलग परिसान कर रहे हैं और कुछ यूटूबर भी जो है वह ही सही से नोटिफिकेशन नहीं दे रहा है तो आज हम आपको पूरा जो है वह नर्सिंग का जो है MP Nursing का जो है हम पूरा वेव site पे हम आपको ओम्पेन करके सब कुछ हम आपको बताने वाले है कि क्या date आया है क्या notification किस date को यह सब हम आपको बताने वाले तो वीडियो को अंतक देखिएगा तभी आप decision यह ले सकते है कि क्या change होगा यह date या नहीं change का जो nursing website है जीनम का उस पे हम आ चुके हैं ठीक है उस पे हम open कर चुके हैं हम अब आपको आगे बताएंगे कि कौन सा notification आया है और नहीं आया है कि या आया है date change होने का नहीं यह सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं तो 12 नवंबर को भी notification आया है वह 29 Act 21 को भी आया है उसके बाद यहां पर हम आपको बता देते 28 Act 21 को 28 08 को भी आया है तो सारा जो हम आपको बता देते हैं ठीक है वन वाई वन करके हम आपको बता देते हैं देखिए 28 अक्टूर 2024 को जो है इधर भी है तो यह जो है 28 सक्टूर 2024 को आया है कि जो सफल्मेंटरी का जो एक्जाम हुआ था अगस्त मामें उसी के बारे में यहां पे नोटिफिकेशन दिया है अब आपको अगर कुछ पढ के बारे में यह दिया है और फिर वही है यहां पे 28 सक्टूर 2024 तो संसोधित टाइम टेवल मुखे परिच्छा 4 दिसंबर से 7 दिसंबर जी एनें पर्थमवर्स एवं एनें पर्थमवर्स इसके नीचे जो है वो क्या था कि जी एनें सकेंड और थर्डियर के बारे में बताय परिच्छा के आंत्रिक प्रविष्टी करने बाधत यानि कि जो अंक जो अंत्रिक आंक है उसके बारे में इसमें बताया गया है उसके बाद 5 नमबर 2024 तो सट्र दूजर 22 से तैस्ट के एनें एवं जी एनें के आनलाइन अमनकर आवेधन की तीथी में संसोधन के बाधत या हो सकता है और अगर कोई करवाना चाहता है तो ओंलाइन कर वा सकता आनलान नमनकर नमन कर तो अदिए मैं शन्सोधन यानि की 12 बढ़ाया गया है ठीक है हम आपको open करके भी दिखाएंगे तो बहुत ज्यादा समय लग जाएगा ठीक है आप यहाँ पर देख सकते कि वीडियो दो मिनट से अधीक हो रहा है उसके बाद जो है यह 12 नवंबर 12 नवंबर को क्या है तो 12 नवंबर या 11 मिद्ध में ठीक आपको अगर तुछ पढ़ना हो तो वीडियो को पहुच करके पढ़ सकते हैं प्रसक्ते हैं यहां को अब बता दिते हैं कि यह जो है हुं फिलब करने का जो डेट यह वह हो बढ़ाया गया है 12 अगा 121924 तक समाने सुल्किक साथ यानि कि कोई भी एक्ष्टा फी नहीं लगेगा आपको कब तक 12 1224 तक उसके बाद जो है वह दिनांक 13 1224 से लेकर के 15 1224 तक जो है वह वह बिलंब सुल्क यानि कि लेट फाइन के साथ जो है वह आपका भराया जा सकता है कितना लेट फाइन लागेगा 500 रुप्या के साथ ठीक है अब जो है आगे वह भी बता देता है दिनांक 16 1224 से दिनांक 18 1224 तक अति विलंब सुल्क यानि कि एक्स्ट्रा लेट फाइन के साथ एक हजार के साथ जो है आपका भराएगा अब आपको बता देते हैं कि 18 तारी के बाद जो है यह हो सकता है कि कुछ और भी मतलब फ एकजाम का भी डेट बढ़ाया जा सकता है हम जो है वह कॉलेज में बात किये हैं तो वह बताएं है ऐसा कि अभी तक जो है वह फॉर्म हो रहा है तो फॉर्म हो जाएगा उसके बाद जो है यह इसको कंफर्म किया जा सकता है कि जो चार दिसंबर से जो है वह एकजाम जो है वो किलियर होगा या नहीं ठीक है अभी जो है कॉलेज वाले भी फाइनल नहीं बताए हैं तो यह था ठीक है देखिए बारा तारीक के बाद जो है वो कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया आप यहाँ पर देख सकते कि बारा तारीक लास्ट है जो हम आपको ओपेन करके बता करते रहते हैं तो अगर आप लोग उसको फॉलो नहीं किये तो फॉलो कर लिजेगा